Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं प्रतिभा और आज मैं फिर से आपके लिए लेके आई हूं किचन के कुछ खास खास टिप्स, जिससे आपका काम भी बहुत आसान हो जाएगा, साथ ही आपके पैसे भी बचेंगे। तो अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा इसे अपने फ्रेंड्स, फैमिली और सोशल साइट पर। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि क्या ऐसी kitchen tips हैं जिससे हम अपना पैसा और समय दोनों बचा सकते हैं। कभी-कभी हम मार्केट से बहुत सारी मूंगफली घर ला के तो रख लेते हैं, लेकिन अगर थोड़े दिन हम इन्हें ना देखें या यूज़ ना करें तो इसमें जाला सा पड़ जाता है। तो इससे बचने के लिए लीजिए आप एक तेज पात का पत्ता और इसमें इस तरह से इसे रख दीजिए और आप देखेंगे साल भर तक आप अगर मूंगफली के दानों को हाथ भी नहीं लगाएंगे फिर भी इसके अंदर जो जाला पड़ता है ना, वो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। चलिए अब हम अपना दूसरा टिप्स देखते हैं। अक्सर किचन में काम करते करते हमारा जो लाइटर होता है कभी पानी में भींग जाता है, कभी इस पे तेल लग जाता है और लाइटर जो जलाने में ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, वो अच्छे से काम नहीं करता है। तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी। या तो आप इसे सूखने के लिए धूप में रख दीजिए और अगर आपके पास टाइम नहीं है, छत पे जाना आप नहीं चाहते, तो क्या कीजिए, जैसे ही आप खाना बनाएं गैस को बंद करें, आप इस लाइटर को टिका के रख दीजिए इस तरह से और पाँच दस मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दीजिए। आप देखेंगे पाँच दस मिनट में अगर इसके अंदर कोई नमी पहुंच गई है, अच्छे से वो सूख जाएगी और लाइटर फिर से जलना शुरू हो जाएगा। तो आई होप आज का ये kitchen tips भी आपको पसंद आया होगा। जो अगला टिप्स मैं आपको देना चाहूँगी वो है ये कि जब भी हम हरी मिर्च को लेके आते हैं बाज़ार से, अगर ज़्यादा हो जाती है फ्रिज में ऐसे ही हम इसको रख देते हैं तो वो सड़ने गलने लगती है। तो उन्हें सड़ने या गलने से बचाने के लिए आप पहले हरी मिर्ची को धो लीजिए, उसके पानी को अच्छे से सूख जाने दीजिए। इसके बाद इस तरह से इसके डंठल तोड़कर आप इसे किसी भी डब्बे के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं। इससे आपकी जो मिर्ची है महीने भर इसको ऐसे ही रखे रहेंगे ना तब भी ख़राब नहीं होगी। अक्सर हमारे घर में नाइफ़ होता है, पीलर होता है, तो यूज़ करते करते उसकी जो धार होती है ना वो कम हो जाती है। तो आप घर बैठे किस तरह से इसको तेज कर सकते हैं अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ। इससे हमें इस तरह से एक कप ले लेना है और उल्टा करके रख देना है और इस तरह से देखिए, इस तरह से आप इसको चलाएंगे ना तो फिर आपके जो नाइफ़ है या पीलर है उसकी धार बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। इससे आपके पैसों की भी बचत होगी, आपको मार्केट नहीं जाना पड़ेगा नया चाकू खरीदने के लिए या फिर उस पर धार लगवाने के लिए। इसी तरह देखिए मेरे पास यहाँ एक हंसिया है, उसको भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए अभी इसमें बिल्कुल भी धार नहीं है। जब हम इसको थोड़ा सा इस तरह से घिस देंगे तो देखिए अब कितना ज़्यादा ये तेज़ हो जाता है। ये देखिए मैं अभी आपको हाथ में लेके दिखा रही हूँ, देखिए कितना ज़्यादा इसकी जो धार है वो तेज़ हो गई है। बहुत ही बढ़िया तरीका है, एक बार ज़रूर आजमाइएगा, इससे आपकी बहुत सारी बचत भी होने वाली है। तो I hope कि ये टिप्स भी आपको आज का बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। ये देखिए कितनी सारी इसकी कालिख निकली है। तो चलिए अगला टिप्स देखते हैं।
कभी-कभी हमारे हाथ से घी या तेल छूट के फर्श पे गिर जाता है और उसे इकट्ठा करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अगर हम इसको कपड़े से इकट्ठा करते हैं तो कपड़ा ख़राब हो जाता है, वो आ, मतलब उसको साफ़ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि चिपचिपा हो जाता है वो बहुत ही ज़्यादा। अब आपको करना क्या है, तेल जहाँ पे गिरा है या घी जहाँ पे गिरा है उस जगह पे थोड़ा सा आटा ले लेंगे और इस तरह से डाल देंगे। अब बढ़िया से इसको रगड़ देंगे जहाँ जहाँ पे तेल था ना, तो ये आटा क्या करेगा, सारा तेल और या घी जो भी आपका गिर गया हो वो अच्छे से ये अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा। दो बार में ही ये अच्छे से चिकनाई जितनी भी है ना वो निकल जाएगी। कई बार हम जब कपड़े से साफ़ करते हैं ना, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारी फिसलन जो है रह जाती है। जब पैर रखते हैं ना इसके ऊपर तो ऐसा लगता है कि मतलब पैर फिसल जाएगा, लेकिन इस तरह से अगर आटे से आप इकट्ठा करेंगे तो बिल्कुल भी फिसलन रहेगी ही नहीं। ये देखिए आटे में अच्छे से तेल सारा समा गया है और थोड़ा सा मैं यहाँ पे और थोड़ा सा आटा छिड़क दूंगी, जिससे जो थोड़ा बहुत चिकनाई बच गई है ना वो भी अच्छे से इकट्ठा हो जाए। ये देखिए फर्श हमारा अच्छे से साफ़ हो गया है और इस आटे को भी मैं इकट्ठा करके साइड में कर दूंगी। साथ ही थोड़ा सा पोछा लूँगी मैं, मतलब गीला कपड़ा लूँगी, उससे अच्छे से इसको क्लीन कर दूँगी। और अब देखिए बिल्कुल भी यहाँ पे चिकनाई नहीं रही है। तो I hope आज का ये टिप्स भी आपको काफ़ी पसंद आया होगा। और मेरा जो लास्ट टिप्स है वो है ये मिनी कूलर। गर्मियों के लिए सबसे ज़्यादा बढ़िया, मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इस टाइम इतनी ज़्यादा भयंकर वाली गर्मी पड़ रही है कि किचन में जब हम काम करते हैं ना तो पूरा पसीने से लथपथ हो जाते हैं। खासकर जब हम रोटियां सेकते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। ये जो मिनी कूलर है आप चला सकते हैं लाइट से और सेल से भी चला सकते हैं। अगर आपके पास पावर बैंक है तो आप उससे भी चला सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, एकदम इतनी ठंडी हवा ये फेंकता है, बहुत ही ज़्यादा। ये देखिए मैंने इसको साइड में लगा रखा है और जो गैस का हमारा फ्लेम है ना उसमें भी हवा बिल्कुल भी नहीं लग रही है। आप आराम से खाना भी बनाते जाइए और ठंडी ठंडी कूलर की हवा भी खाते जाइए। हम किचन में पंखा वगैरह क्यों नहीं लगा पाते हैं, क्योंकि जब हम खाना वगैरह बनाते हैं, रोटियां वगैरह सेकते हैं तो जो हवा लगती है ना, इससे क्या होता है रोटियां हम अच्छे से सेक नहीं पाते हैं। फिर थोड़ा डर भी रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि पंखे की हवा से गैस बुझ जाए और आग भी लग जाए। तो ये देखिए ये जो मिनी कूलर है ना, यहाँ से इसको ऊपर और नीचे भी कर सकते हैं आप, मतलब जहाँ भी आपको हवा लेनी हो। और ये देखिए इसकी जो छोटी सी, यहाँ से तो ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे छोटा सा बॉक्स दिया गया है, इसमें आप फ्रिज का पानी डाल सकते हैं, आइस क्यूब वगैरह डाल सकते हैं, जिससे ये जो आपका छोटा सा मिनी कूलर है ना एकदम एसी जैसा काम करेगा। बहुत ही अच्छा है, सच में आप ट्राई करके देखिएगा इसको। और ये मार्केट में बहुत ही सस्ता मिला था मुझे। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से हम थोड़ा सा बर्फ़ तोड़ लेंगे और इसको ना मैं यूज़ कर रही हूँ मई से, ठीक है, दो महीने हो गए, अभी तक कोई भी शिकायत नहीं मिली है। तो यहाँ पे आप इसमें छोटी छोटी जो बैटरी नहीं होती वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए यहाँ आप इसको चार्ज कर सकते हैं मोबाइल के चार्जर से, पावर बैंक से भी ये अच्छे से चलता है।
और ये देखिए थोड़ा सा हम बर्फ़ यहाँ पे डाल लेंगे। तो मेरे पास आज आइस क्यूब नहीं थे, आपके पास हो तो आइस क्यूब डाल लीजिएगा, ठीक है। मेरे पास नहीं है, ये अलग बात है। तो आप चाहें तो सादा पानी भी डाल सकते हैं, पर इस तरह से जो आइस क्यूब वगैरह डाल देंगे ना, ये एकदम ठंडा ठंडा पानी डाल देंगे तो इतना ज़्यादा ठंडी हवा ये फेंकता है। तो थोड़ा सा हम इस पर पानी भी भर लेंगे और पानी भरने के बाद आप इसको फिट कर दीजिए कूलर के अंदर। और ये हमारा जो मिनी कूलर है चलने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप जहाँ भी इसको सही समझे आप रख सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसको यहाँ पे रख लेती हूँ बिल्कुल किचन के सामने, और इसकी ना हवा सीधे मेरे फेस पे लगती है, तो रोटियाँ सेकने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। पता ही नहीं होता कब चुटकियों में खाना बन जाता है, क्योंकि जब हमें गर्मी लगती है ना तो काम करना भी बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। पर इस पापी पेट के लिए देखिए खाना तो ज़रूर हमें बनाना ही पड़ेगा। मैं तो कहती हूँ आज ही आप लेके आइए। और मैंने ये मात्र डेढ़ सौ रुपये का ख़रीदा था, ठीक है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये दो सौ रुपये तक का आराम से मार्केट में मिल जाएगा। तो जब भी मुझे बिना गैस को जलाए कोई काम करना रहता है तो मैं छोटे वाले ऊपर जो लगा रखा है उस फ़ैन को चला लेती हूँ, और गैस जला के अगर कोई काम करना होता है तो इस छोटे से मिनी कूलर को चला लेती हूँ। तो आप भी अपने घर में अगर अपनी मम्मी से, वाइफ से, दीदी से, बहन से, जिससे भी प्यार करते हो उसके लिए ज़रूर लेके आइएगा, बहुत ही अच्छा है ये। और कदर कीजिए और धन्यवाद कहिए उन लोगों को जो आपको इस भयंकर गर्मी में खाना पका के दे रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे ऐसी एक और वीडियो के साथ। Bye bye everyone.